हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम गर्व ठाकुर जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। गेम खेली गई थी अट्ठारह में Paul Morphy versus Johann Jacob Loewenthal. शुरू करता हूँ सीधा। यहाँ ई फोर के साथ Paul Morphy ने शुरू किया। ई फाइव यहाँ जोहान ने खेला, देन हुआ knight F three, knight C six, bishop C four, Italian game, bishop C five, B four gambit comes, bishop takes B four, C takes, oh sorry C three, bishop गया वापस सी फाइव स्क्वायर पर और इसके बाद यहाँ Paul Morphy ने कैसल किया। डी सिक्स, देन हुआ D four, E takes D four, C takes D four, bishop को हटाना गया, हटाना पड़ा बी सिक्स स्क्वायर पर, देन हुआ डी फाइव, नाइट पर अटैक बना और ये नाइट गया ई फाइव स्क्वायर पर। ब्लैक को कभी भी मौका ही नहीं मिला यहाँ वाइट के इस नाइट को पिन करने का। खैर, नाइट एक्सचेंज ऑफर है जिसे एक्सेप्ट किया यहाँ पर मर्फी ने। Knight takes E five, D takes E five, then bishop B two square पर। बहुत ही जबरदस्त मैं कह सकता हूँ यहाँ अटैक आने वाले में समय में माइट भी लग सकता है कुछ इस प्रकार से, लेकिन उससे पहले जॉन ने यहाँ क्वीन को ई सेवन स्क्वायर पर प्लेस करके यहाँ इस पॉन पर डिफेंस बनाया। बिशप बी फाइव चेक, और फ्रेंड्स यहाँ से काफी इंटरेस्टिंग वेरिएशन शुरू होता है। तो बिशप डी सेवन यहाँ ब्लैक को करना ही पड़ा और कैसल चांस यहाँ खत्म होता है क्योंकि पहले खेला गया बिशप टेक्स डी सेवन चेक। अगर यहाँ इस पॉइंट पर क्वीन टेक्स डी सेवन होता है तो बिशप टेक्स ई फाइव। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ब्लैक को कोई बहुत बड़ा नुकसान होता है, सेंटर का पॉन उनके हाथ से जाता है, ये बात बिल्कुल सही है। अटैक यहाँ इस जी सेवन पॉन पर भी रहता है। उसके बाद एफ सिक्स जैसा कोई मूव ही खेलना होगा, बिशप पीछे हटेगा और फर्दर ये गेम किसी एक इंटरेस्टिंग वे में जा सकती थी। पर यहाँ ब्लैक ने किया किंग टेक्स डी सेवन, तो Paul Morphy ने इस पूरे मौके का फायदा उठाया। कैसल अब ब्लैक कर ही नहीं सकता, क्वीन जी फोर चेक, और यहाँ इस चेक के साथ साथ इस जी सेवन पॉन पर भी अटैक है। तो एफ फाइव यहाँ ब्लैक को करना ही पड़ा। Queen takes F five with check, और यहाँ एक एक्स्ट्रा पॉन जीतने का मौका मिल चुका है व्हाइट को। किंग वापस गया ई एट स्क्वायर पर, देन हुआ bishop takes E seven, pawn number two. Knight आया एच सिक्स स्क्वायर पर, शायद ये नाइट यहाँ एफ सिक्स स्क्वायर पर आना चाहिए था, दिखने में लगता है कि ठीक है अटैक है क्वीन पर, तो क्या किया जाए। वैसे तो क्वीन एच फाइव चेक की ऑप्शन भी बेटर थी, ब्लैक इसे किसी भी तरह से खेल सकता था, जी सिक्स भी कर सकता था, क्वीन पर अटैक बनता, क्वीन टेक्स एच सिक्स होता और उसके बाद यहाँ मेडल एक्शंस लगभग इक्वल हो जाता। उसके बाद यहाँ देखा जाए तो रुख पर भी अटैक होता है, फिर नाइट को डेवलप किया जाता, all is well for white मेरे ख्याल से। चलिए, वो एक अच्छी ऑप्शन थी, लेकिन यहाँ क्वीन गई एफ फोर स्क्वायर पर, और फ्रेंड्स क्वीन के एफ फोर स्क्वायर पर जाने के बाद यहाँ मुझे रुक एफ एट का मूव सबसे अच्छा नजर आता है, लेकिन यहाँ किंग गया डी सेवन स्क्वायर पर फॉर ब्लैक। दोनों रुक्स को कनेक्ट किया गया, नाइट डी टू, और मैं अभी भी मानता हूं कि rook F eight was the best move. क्यों?
क्योंकि यहाँ क्वीन जी थ्री हो सकता था। क्वीन जी थ्री होने के बाद यहाँ पर ब्लैक रुक टेक्स एच टू करता और यहाँ एक एक्स्ट्रा पॉन जीतने का मौका मिलता। देखते हैं कैलकुलेशंस क्या कहती हैं। रुक टेक्स एफ टू होता, bishop takes F two check होता, या तो यहाँ पर किंग टेक्स एफ टू करना पड़ता। अगर किंग टेक्स एफ टू होता है तो उसके बाद होगा क्वीन टेक्स ई फाइव और फर्दर जैसे ही मेटेरियल एक्सचेंज होगा उसके बाद यहाँ नाइट ये फॉक लगाएगा किंग और क्वीन पर, या फिर अगर मैं दो मूव पहले चलूँ क्वीन टेक्स एफ टू होगा तो सिंपल यहाँ क्वीन टेक्स ई फाइव, एक पॉन यहाँ जीत सकता था यहाँ पर वाइट, ले, सॉरी ब्लैक। लेकिन यहाँ खेला गया rook at A goes to E eight, ठीक है, प्रेशर बना है यहाँ बिशप पर, लेकिन इसका डिफेंस आराम से हो सकता है, माइट बी नाइट एंड कहीं भी जा सकता है नाइट। नाइट गया सी फोर स्क्वायर पर, देन हुआ बिशप सी फाइव और ब्लैक अब यहाँ इस बी पॉन को आगे पुश करके इस बिशप के डिफेंस को डिफ्लेक्ट करवा सकता है बड़े ही आराम से। Well rook at A goes to D one, ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग है और मैं अभी भी मान रहा हूँ कि रुक एफ एट का मूव क्यों नहीं आ रहा है ब्लैक की तरफ से। खैर बिशप आया डी सिक्स स्क्वायर पर, बिशप एक्सचेंज ऑफर है, bishop takes D six, then हुआ C takes D six, rook B one square पर, यहाँ इस बी सेवन पॉन पर अटैक है। मेरे ख्याल से ये भी एक मूव बन सकता था, यहाँ ई फोर पॉन लिया जा सकता था वाइट का, लेकिन उससे पहले हुआ B six, then rook at F goes to C one, queen गई एफ सिक्स स्क्वायर पर, कनेक्शंस ऑफर है। ओ सॉरी, यहाँ मैं इस डी सिक्स पॉन को तो भूल ही गया था, जो कि एक चेक के साथ आएगा अगर यहाँ ब्लैक इस ई फोर पॉन के लिए जाता है तो। खैर क्वीन गई ई थ्री स्क्वायर पर, कोई कनेक्शंस करने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ मूव आए नाइट के जी फोर स्क्वायर पर जाने का और यहाँ इस एफ टू पॉन पर अटैक बनाने का। लेकिन आप यहाँ देखिए कि अटैक किस तरह का बना हुआ है from white's point of view. White यहाँ डेफिनेटली अपने नाइट सेक्रीफाइस के लिए जाने वाला है और गया भी। Paul Morphy ने यही किया, knight takes B six check, A takes B six होने के बाद फ्रेंड्स वैसे तो क्वीन डायरेक्टली जा सकती थी, लेकिन उसके बाद नहीं, उसके बाद प्रॉब्लम्स ही होती यहाँ पर ब्लैक को जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ खेला गया rook takes rook C seven check, straight forward अपना रुक सेक्रीफाइस किया है मर्फी ने। क्यों किया है? क्योंकि अगर यहाँ king takes C six C seven होता है तो queen B takes B seven B six check होगा, किंग कहीं भी जाए, इधर सी एट या डी सेवन जिस भी स्क्वायर पर जाए, मान लो king D C eight square पर भी गया, then queen B eight check, king D seven square पर जाएगा और उसके बाद रुक बी सेवन चेक, और यहाँ इस पॉन की मदद से जो डी फाइव स्क्वायर पर रखा है एक बहुत ही अच्छी चेकमेट होगी। खैर ब्लैक ने यहाँ इस रुक को नहीं लिया, उन्होंने किंग को मूव किया डी एट स्क्वायर पर, देन हुआ क्वीन टेक्स बी सिक्स और अगले मूव में क्या कह सकता हूं मैं, चेकमेट की थ्रेट है, इस चेकमेट से बचा भी नहीं जा सकता। ब्लैक के लिए फोर्स्ड हो गया है क्वीन टेक्स एफ टू करने का, तो ये चेक के साथ फोर्सफुली कनेक्शंस करनी पड़ी। हालांकि जो एक नाइट या पीस अब था यहाँ पर ब्लैक, वो उनके हाथों से निकल गया। Queen takes F two, knight takes F two, और अगर यहाँ ये किंग इस नाइट के लिए जाता है तो White को अपना ये रुक गंवाना होगा। इसका मतलब दो रुक के सामने एक रुक रहेगा वाइट के पास। तो यहाँ पर Paul Morphy ने अपने रुक को बचाया पहले ए सेवन स्क्वायर पर, और यहाँ इस नाइट के जाने के लिए कोई भी स्क्वायर अवेलेबल नहीं है, क्योंकि अगर ब्लैक ने इस नाइट को बचाने की कोशिश की तो अगले मूव में मर्फी चेकमेट लगाए हुए हैं। तो ब्लैक ने यहाँ नाइट एच सेवन चेक किया, जितना डैमेज हो सके उसके मैक्सिमाइज किया जाए, जी टेक्स एस थ्री। फिर इसके बाद किंग आया सी एट स्क्वायर पर, और उसके बाद फाइनल मूव था Paul Morphy का किंग को एफ टू स्क्वायर पर ले जाने का। और यहाँ इस मूव के बाद जोहन लोवेंथल ने रिजाइन कर दिया। और फ्रेंड्स, अब मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, क्योंकि नंबर ऑफ पॉन्स और पोजीशन यहाँ पूरी तरह से मर्फी के हाथ में है। वाइट यहाँ अपने रुक को, दोनों रुक को सेवंथ रैंक में ले जाकर क्या कुछ नहीं कर सकता, यहाँ क्लियरली अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी लोगों को ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.